नमस्कार पेरेंट्स, मैं हूँ डॉक्टर दीपेश प्रजापति, सिर्फ बच्चों का डेंटिस्ट जयपुर राजस्थान से। आइए इस वीडियो में बात करते हैं कि बच्चों के दूध के दांतों में कौन-कौन से, से तरह की कैप्स या फिर क्राउन्स लगाए जा सकते हैं और क्यों आखिर दूध का दांत जो फाइनली झड़ने वाला है उस पे एक कैप या क्राउन लगाने की जरूरत पड़ती है। हमेशा ध्यान रखें, हर बच्चे का एक मुस्कुराता हुआ खुश स्वस्थ खुशी स्माइल बहुमूल्य है और एक हेल्दी सुंदर दिखने वाली स्माइल ही बच्चे के सुंदरता पे चार चाँद लगाती है। बच्चा कितना ही क्यूट हो पर अगर उसके दांत मिसिंग है या दांतों में कीड़ा लगा हुआ है तो उसकी स्माइल, उसके सेल्फ कॉन्फिडेंस पे ये फर्क करता है। क्यों जरूरी होता है आखिर दूध के दांतों पे जो फाइनली झड़ने वाले हैं तो ऐसे झड़ फ्यूचर में झड़ने वाले दांतों पे कैप लगाने की आखिर क्या आवश्यकता पड़ती है? ज़्यादातर जब नस का इलाज या फिर रूट कैनाल किया जाता है तो रूट कैनाल इलाज करने के बाद दूध का दांत भी इतना कमज़ोर हो जाता है कि वो नॉर्मल बाइटिंग फोर्सेस नहीं ले पाता है, तो उसको मजबूती देने के लिए रूट क्राउन की जरूरत रूट कैनाल के बाद पड़ सकती है। या फिर दांत का कीड़ा बहुत गहरा हो, फिलिंग से डॉक्टर चांस नहीं लेना चाहता हो कि दोबारा री एंट्री कैविटी का जो बैक्टीरिया है वो री एंट्री या दोबारा अपनी जगह नहीं बना ले, क्योंकि वो ऑलरेडी दांत का कीड़ा नस के इतना नज़दीक है कि अगर री एंट्री का चांस हुआ तो दांत रूट कैनाल ही चला जाएगा। तो ऐसे सिनेरियो में एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए, कंप्लीट सील देने के लिए कि नया बैक्टीरिया फिर से एंट्री नहीं मार ले, तो कैप देना ज़्यादा बेटर रहता है बिकॉज ये कंप्लीट सील देता है। कई बार सिनेरियो ऐसा होता है कि कैविटी दांत के ऐसे भाग में होती है, स्पेशली साइड वाली कैविटीज, जिसमें फिलिंग लंबे समय तक नहीं टिक सकती है। तो जहां फिलिंग नहीं टिक सकती है वहां हो सकता है बच्चों का डेंटिस्ट आपको कैप करने की सलाह दे। बड़ों और बच्चों की दांतों की कैप में क्या फ़र्क होता है? एक मेजर फ़र्क हो ये होता है कि ये सब प्री फॉर्म्ड या फिर बनी बनाई आती हैं, खूब सारे साइजेस होते हैं, उसमें से डेंटिस्ट को बेस्ट साइज चूज करके जो बेस्ट फिट कैप होती है वो लगाई जाती है। इससे फ़ायदा ये होता है कि ये ज़्यादा आसानी से लग जाती है और दांत को बेहद कम दांतों से दांत को बेहद कम ड्रिल करना पड़ता है, तो ये नाप नहीं लेना पड़ता, इसलिए कम समय में हो जाती है। ज़्यादातर अडल्ट्स की कैप में पहले आपको कटिंग के लिए आना पड़ता है, फिर नाप लिया जाता है, फिर वो लैब में जाती है, फिर वो दो तीन दिन चार दिन बाद बन के अमूमन आती है और फिर आप सेकेंड अपॉइंटमेंट में आप उस कैप को लगाने आते हैं। बच्चों में इम्प्रेशन लेना आसान काम नहीं होता है, छोटे बच्चों को अच्छा नहीं लगता है उसके मुंह में नाप लिया जाए इम्प्रेशन मटेरियल से, और प्लस हमेशा कोशिश ये रहती है कि बच्चों को कम से कम डेंटल क्लिनिक पे लाया जाए, ज़्यादा से जल्दी से जल्दी उनके कंफर्ट लेवल को देखते हुए जल्दी से जल्दी ट्रीटमेंट हो जाए। तो बनी बनाई कैप्स इस तरीके से बच्चों की डेंटिस्ट्री में हेल्प करती है।
तो आइए सबसे अच्छी कैप के बारे में बात करते हैं जो सबसे लेटेस्ट है, वो है एकदम सफ़ेद मेटल फ्री जिरकोनिया कैप। ये सबसे आधुनिक कैप है, सबसे सुंदर दिखती है पर महँगी होती है और किसी भी दूध दूध के दांत पे आगे वाले पीछे वाले दांतों पे लगाई जा सकती है। इसमें ड्रिलिंग काफ़ी लगती है, तो जो बच्चे जो ज़्यादा देर की ड्रिलिंग के लिए नहीं बैठ सकते उनमें ये लगाना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे ज़्यादा छोटे बच्चों को जिरकोनिया कैप के लिए बेहोश करने के समय ये कैप्स लगाई जा सकती है, या फिर कोई कोऑपरेटिव बच्चा हो तो भी किया जा सकता है। दूसरे तरह की सफ़ेद कैप होती है, इसको बोलते हैं, जिसमें ये फिलिंग के द्वारा कैप होती है, इसको बोलते हैं स्ट्रिप क्राउन्स। ये प्लास्टिक के क्राउन्स होते हैं जिसमें फिलिंग भर के उनको एक कैप नुमा शेप दी जाती है। ये सिर्फ सामने के दांतों के लिए होती है, बहुत जल्दी हो जाती है, सुंदर दिखती है, पर जिरकोनिया कैप जितनी मजबूत नहीं होती है, तो हो सकता है इनका कोई पार्ट टूट जाए। पर इन केस कोई पार्ट टूटता है तो इनको उस वक्त टूटे हुए पार्ट को रिपेयर किया जा सकता है। जिरकोनिया में ऐसा नहीं है, जिरकोनिया यूजली टूटेगा नहीं, वो बहुत मजबूत मटेरियल है, पर स्ट्रिप क्राउन का जो मटेरियल है वो इतना मजबूत नहीं होता है तो वो टूट सकता है। सबसे पुराने ज़माने से सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाली कैप है स्टील कैप। स्टील कैप बहुत ही पतली होती है, बहुत जल्दी लग जाती है, किफ़ायती होती है, ठोस होती है और ये सबसे ज़्यादा प्रचलित है। बस इसका नुकसान ये है कि ये सफ़ेद कलर की नहीं होती है, स्टील कलर की होती है। बट जैसे मैंने बोला, ये ही ऐसी कैप है जो सबसे जल्दी लगाई जा सकती है। कई बार तो बिना दांत को कट करे लग जाती है, जिसको हॉल्स टेक्निक बोलते हैं। और या फिर अगर कट करना भी पड़े तो मे बी अनकोऑपरेटिव बच्चों में भी पाँच दस में भी पंद्रह एक्सपीरियंस हाथ हाथों में पाँच दस पंद्रह सेकंड की कटिंग से ही ये कैप को लगाया जा सकता है। ये ज़्यादातर क्योंकि स्टील कलर की होती है तो सिर्फ पीछे वाले दांतों पे लगाया जा सकता है। हालाँकि अगर आप सामने वाले दांतों में इस्तेमाल करना चाहें तो सिर्फ ऊपर वाले पार्ट को घिस के सफ़ेद किया जा सकता है, पर ये जिरकोनिया जितना सुंदर या स्ट्रिप क्राउन जितना सुंदर नहीं दिखती है अगर उसमें मॉडिफिकेशन भी किया जाए तो भी। हम जब कैप्स लगाते हैं तो अभिभावकों का ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन होता है कि क्या दांत के झड़ने के समय ये स्टील कैप दिक्कत तो नहीं देगी। एक्चुअली होता क्या है, जो दूध का दांत है, जो एक पर्टिकुलर पार्ट ऑफ द दांत है जिसको क्राउन बोलते हैं, वो झड़ जाता है। तो ये कैप उस क्राउन पार्ट पे ही लगाया जाता है। अगर अपना कैप का प्रोसीजर सक्सेस है तो दांत के झड़ने में ये बीच में नहीं आएगी। और कोई भी दांत झड़ता है तो देखिए ये नीचे सफेद वाला पार्ट दांत है और उसके ऊपर कैप चिपकी हुई है और ये दांत एक नॉर्मल तरीके से झड़ गया है। आपका बच्चों के दांतों के रिलेटेड और भी कोई सवाल हो, बच्चों के दांत के कैप के रिलेटेड और भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। आपके समय के लिए धन्यवाद। मैं एक बार फिर, मैं हूं डॉक्टर दीपेश प्रजापति, सिर्फ बच्चों का दंत विशेषज्ञ, जयपुर राजस्थान से। धन्यवाद।